bollywood की दुनिया बाहर से जितनी चमक धमक भरी और हसीन नजर आती है, अंदर से उतनी ही रहस्यमयी और काली भी है। यहाँ की चकाचौंध इतनी लुभावनी होती है कि लोग इसकी दुनिया में खिंचे चले आते हैं। वे सोचते हैं कि यहाँ बस रंगीनियां हैं, नाम है और शोहरत है। लेकिन जब इस चमकदार दुनिया की असलियत सामने आती है तो कईयों के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। सिनेमा के पर्दे पर जो हीरो और हीरोइन नजर आते हैं, उनकी जिंदगी इतनी रंगीन लगती है कि लगता है जैसे वे किसी परीलोक में जी रहे हों। फिल्मी दुनिया में उनकी मुस्कानें, उनकी अदाएं और उनका आत्मविश्वास सब कुछ परफेक्ट नजर आता है। हर शॉट, हर सीन में वे शानदार दिखते हैं, जैसे उनकी जिंदगी में कोई कमी ही नहीं है। लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल उलट होती है। पर्दे के पीछे एक दूसरी दुनिया है, जहां संघर्ष है, परेशानियां हैं और कई बार बेबसी भी। यहाँ रातों रात स्टार बनने की कहानियां तो हैं, लेकिन उतनी ही कहानियां हैं उन सपनों के टूटने की, जो कई लोग अपने दिल में लेकर आते हैं और फिर चकनाचूर होकर वापस लौट जाते हैं। bollywood का एक काला सच है casting couch, जो इस इंडस्ट्री के बारे में बात करते समय अक्सर सामने आता है। कुछ निर्माताओं और निर्देशकों की नज़रों में टैलेंट कम और समझौता ज्यादा मायने रखता है। कई बार अभिनेत्रियों को फिल्म में रोल पाने के लिए ऐसे हालातों का सामना करना पड़ता है जिनकी वे कल्पना भी नहीं कर सकती थीं। कई बार यह शोषण उन अभिनेत्रियों को झेलना पड़ता है जो बस अपने करियर के शुरुआती दौर में होती हैं और इंडस्ट्री में एक पहचान बनाना चाहती हैं। लेकिन इस घिनौने सच का सामना करने के बाद भी कई अभिनेत्रियां मजबूत बनी रहीं। उन्होंने खुद को टूटने नहीं दिया और इस कड़वे अनुभव को अपनी ताकत बना लिया। ऐसी कुछ अभिनेत्रियों ने बाद में हिम्मत दिखाकर अपने साथ हुए इस शोषण के बारे में खुलकर बात की, ताकि दूसरी लड़कियों को इस डरावनी सच्चाई के प्रति आगाह किया जा सके। इस लिस्ट में पहला नाम आता है राधिका आप्टे का। राधिका आप्टे एक खूबसूरत और बेहतरीन अदाकारा, जिन्हें आज bollywood में उनकी साहसी भूमिकाओं और शानदार एक्टिंग के लिए जाना जाता है। लेकिन फिल्मों में अपनी जगह बनाने का सफर उनके लिए आसान नहीं था। bollywood में कदम रखने से पहले राधिका ने साउथ की फिल्मों में काम किया। हालांकि वे आज भी अपनी बेबाक राय और बयानों के लिए अक्सर सुर्खियों में रहती हैं, लेकिन उनके करियर की शुरुआत में उन्हें एक दर्दनाक अनुभव से भी गुजरना पड़ा था। राधिका ने खुद बताया कि जब उन्होंने साउथ की फिल्मों में काम करना शुरू किया तो उन्हें casting couch और सेक्सुअल हरासमेंट जैसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ा। उन्होंने बताया कि अगर आप इस इंडस्ट्री में नए हैं और आपका यहाँ कोई गॉडफादर नहीं है, तो आपको काम पाने के लिए ऐसे समझौतों की उम्मीद की जाती है। ये एक कड़वी सच्चाई है जिसे झेलना उनके लिए बहुत मुश्किल था। राधिका ने अपने अनुभव के बारे में बात करते हुए कहा कि एक साउथ फिल्म के Director ने उनसे वादा किया था कि वह उन्हें bollywood में काम दिलवाएगा, लेकिन इसके बदले उसने गलत इरादे दिखाए।
यह घटना उनके लिए बेहद भयानक थी और इससे उबरने में उन्हें काफी समय लगा। उस वक्त उन्होंने खुद को बहुत अकेला और असहाय महसूस किया, लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने इस परिस्थिति से बाहर निकलने का हौसला जुटाया। इस लिस्ट में अगला नाम आता है विद्या बालन का। विद्या बालन bollywood की एक ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्होंने हर तरह के किरदार में खुद को ढाल कर दिखाया है। उनका अभिनय ऐसा है कि हर फिल्मी प्रेमी उन्हें जानता और सराहता है। विद्या ने अपने करियर की शुरुआत एकता कपूर के मशहूर सीरियल हम पांच से की और उसके बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा। चाहे वह द डर्टी पिक्चर की सिल्क हो या कहानी की विद्या बागची, उन्होंने हर भूमिका में जान डाल दी और अपनी बेहतरीन एक्टिंग से दर्शकों का दिल जीत लिया। हाल ही में मिशन मंगल की सफलता के जश्न के दौरान जब उनसे casting couch के बारे में पूछा गया तो विद्या ने अपने अनुभव साझा किए। उन्होंने बताया कि फिल्मी दुनिया में casting couch जैसी घटनाएं एक कड़वी सच्चाई हैं, जिनसे सामना करना बहुत आम बात है। विद्या ने अपने साथ घटी एक घटना का जिक्र करते हुए कहा कि उस वक्त उन्हें बहुत गुस्सा आया था और आज भी उस पल को याद कर वे गुस्से से भर जाती हैं। विद्या ने बताया कि यह घटना तब हुई थी जब वे चेन्नई में थीं। वहां एक Director उनसे मिलने आया और कहा कि उसे उनसे कुछ जरूरी बातें करनी है। विद्या ने सोचा कि कॉफी शॉप में जाकर बात की जा सकती है, लेकिन Director ने कहा कि नहीं, वे होटल के कमरे में बैठकर ही बात करेंगे। विद्या अपने दोस्तों के साथ कमरे में गईं और दरवाजा आधा खुला छोड़ दिया। इसके बावजूद वह Director उनके पीछे कमरे में आ गया और उसने उन्हें गलत तरीके से छूने की कोशिश की। उस वक्त विद्या सन्न रह गईं। विद्या ने खुलासा किया कि ऐसी घटनाएं न केवल आपके आत्मविश्वास को झकझोर देती हैं, बल्कि आपको अंदर से तोड़ने की कोशिश भी करती हैं। वह पल उनके लिए बहुत भयानक था और उससे उबरने में भी काफी समय लगा। लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि उस अनुभव ने उन्हें और मजबूत बना दिया। इस लिस्ट में अगला नाम आता है सुरवीन चावला का। सुरवीन चावला, जो अपनी खूबसूरती और बेहतरीन अभिनय के लिए जानी जाती हैं, ने अपने करियर की शुरुआत टीवी सीरियल कसौटी जिंदगी की से की थी। छोटे पर्दे पर उन्होंने कई सीरियल्स में अपनी पहचान बनाई, लेकिन इसके बाद सुरवीन ने bollywood की ओर रुख किया और हेट स्टोरी टू जैसी फिल्मों से खुद को एक सफल अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया। हालांकि सुरवीन का सफर जितना चमकदार और आसान दिखता है, उतना था नहीं। सुरवीन ने बताया कि टीवी से फिल्मी दुनिया में कदम रखते समय उन्हें casting couch जैसी घिनौनी सच्चाई का सामना करना पड़ा। टीवी पर अपनी पहचान बनाने के बाद उन्होंने साउथ की फिल्मों में भी काम किया, लेकिन वहां का अनुभव उनके लिए बहुत कठिन था। सुरवीन ने खुलासा किया कि साउथ की फिल्म इंडस्ट्री में casting couch एक आम बात है और वहां की कई हीरोइनों को इस तरह की स्थितियों से जूझना पड़ता है। सुरवीन के मुताबिक उन्हें भी साउथ की फिल्मों में काम करने के दौरान कई बार ऐसे प्रस्ताव मिले जो उन्हें बेहद असहज और अपमानजनक लगे। यह उन पर मानसिक दबाव डालने वाला अनुभव था, लेकिन उन्होंने किसी भी गलत समझौते से इनकार कर अपनी इज्जत और आत्मसम्मान को प्राथमिकता दी।
इस लिस्ट में अगला नाम आता है कंगना रनौत। कंगना रनौत, जो अपनी अदाकारी से हर किरदार में जान डाल देती हैं, एक ऐसी अभिनेत्री हैं जो हर मुश्किल का सामना करने में सक्षम हैं। लेकिन उनकी सफलता की यह कहानी उतनी आसान नहीं रही। bollywood में अपने संघर्ष के दौरान कंगना को भी कई बार casting couch जैसी स्थितियों से गुजरना पड़ा था। जब कंगना ने फिल्मी दुनिया में कदम रखा तो उनकी प्रतिभा और साहस ने सबका ध्यान खींचा, लेकिन साथ ही उनके संघर्ष की कहानियां भी मीडिया में खूब सुर्खियां बटोरीं। शुरुआत में एक मशहूर फिल्म अभिनेता, जिन्हें कंगना को bollywood में एंट्री दिलाने का श्रेय दिया जाता है, उनके साथ जुड़ा हुआ था। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंगना के साथ उस अभिनेता ने काफी वक्त बिताया था और धीरे-धीरे यह एक ऐसा बंधन बन गया जिससे कंगना को खुद को छुड़ाने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। वह मुश्किल दौर कंगना के लिए बहुत ही कड़वा अनुभव था, लेकिन उन्होंने आखिरकार उससे आजादी पाई और खुद को आगे बढ़ाने का साहस जुटाया। बाद कंगना ने अपनी फिल्म की शूटिंग के दौरान अपने को एक्टर पर भी गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने खुलासा किया कि शूटिंग के दौरान वह अभिनेता उन्हें सेक्सुअली हैरेस करने की कोशिश कर रहा था। इस मामले ने कंगना और उनके को एक्टर के बीच एक लंबी कानूनी लड़ाई की शुरुआत की, जो काफी समय तक चर्चा में रही। कंगना ने इस लड़ाई में न सिर्फ अपनी बात रखी, बल्कि पूरे हौसले और बेबाकी से इस मुद्दे पर अपनी आवाज उठाई। कंगना के मुताबिक bollywood में सफलता पाना और उस सफलता को बनाए रखना बहुत मुश्किल काम है। यह सिर्फ टैलेंट की बात नहीं होती, बल्कि इसके साथ बहुत सारे संघर्ष और मुश्किलें भी जुड़ी होती हैं। कंगना ने अपनी बातों से यह साबित कर दिया कि वह कभी किसी के आगे झुकने वाली नहीं है। इस लिस्ट में अगला नाम आता है ममता कुलकर्णी का। ममता कुलकर्णी नब्बे के दशक की मशहूर अभिनेत्री, अपने दौर की बेहद पॉपुलर स्टार थीं। उनकी खूबसूरती और अदाकारी ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया था, लेकिन उनके करियर का सफर उतना आसान नहीं रहा। ममता ने अपने फिल्मी करियर के दौरान सेक्सुअल हरासमेंट जैसी मुश्किल सिचुएशंस का भी सामना किया। ममता कुलकर्णी ने खुलासा किया था कि उन्हें फिल्म चाइना गेट की शूटिंग के दौरान casting couch का सामना करना पड़ा। उन्होंने फिल्म के निर्देशक पर आरोप लगाया कि उन्होंने ममता से फिल्म में रोल देने के बदले सेक्सुअल फेवर की मांग की थी। ममता ने इस बात का जमकर विरोध किया और उन्होंने मीडिया में भी इस मुद्दे को उठाया। उस समय यह खबर काफी सुर्खियों में रही और अखबारों में यह भी कहा गया कि ममता ने फिल्म में एक रोल पाने के लिए निर्देशक के साथ समझौता किया था। हालांकि ममता का यह दावा था कि उन्होंने इस तरह की किसी भी डील को स्वीकार नहीं किया। चाइना गेट उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई और यह ममता के करियर की आखिरी फिल्म साबित हुई। इस फिल्म के बाद वह अचानक bollywood से गायब हो गईं और उनका फिल्मी करियर वहीं थम गया। कहा जाता है कि उसी निर्देशक ने ममता का करियर बर्बाद करने में भूमिका निभाई, जिससे उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में आगे काम नहीं मिल सका। इसके बाद ममता की जिंदगी में एक और विवादास्पद मोड़ तब आया जब साल 2016 में उन्हें एक ड्रग रैकेट में शामिल होने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया।
यह खबर ममता के प्रशंसकों के लिए एक बड़ा झटका थी, क्योंकि उनकी चकाचौंध भरी दुनिया अब विवादों में घिर चुकी थी। ममता कुलकर्णी की कहानी एक कड़वी सच्चाई को उजागर करती है, जो यह दिखाती है कि फिल्म इंडस्ट्री की चमक धमक के पीछे कितनी मुश्किलें छिपी होती हैं। एक समय की पॉपुलर स्टार का करियर अचानक से बर्बाद हो जाना और फिर विवादों में घिरना, यह साबित करता है कि कभी-कभी यह इंडस्ट्री बहुत बेरहम हो सकती है। ममता की कहानी उन सभी लोगों के लिए एक चेतावनी है जो इस ग्लैमर की दुनिया में कदम रखने का सपना देखते हैं। इस लिस्ट में अगला नाम आता है चित्रांगदा सिंह। चित्रांगदा सिंह, जो अपनी खूबसूरती और बोल्ड अवतार के लिए जानी जाती हैं, ने फिल्मों में कई तरह की चुनौतियों का सामना किया है। उनकी बेखौफी और हिम्मत का सबूत यह है कि वह कभी भी अपने साथ हुई गलतियों को जाहिर करने से पीछे नहीं हटती। एक बार फिल्म की शूटिंग के दौरान उन्हें एक बहुत ही खराब अनुभव से गुजरना पड़ा। चित्रांगदा ने बताया कि वह अपने को एक्टर के साथ एक इंटीमेट सीन की शूटिंग कर रही थीं और उस सीन की शूटिंग पूरी हो चुकी थी, लेकिन फिल्म के Director ने उनसे उस सीन को फिर से शूट करने की मांग की और कहा कि इसे दोबारा फिल्माना जरूरी है। चित्रांगदा को यह बात बहुत बुरी लगी, क्योंकि उन्हें लगा कि सीन ठीक से शूट हो चुका था और इसे दोहराने की जरूरत नहीं थी। जब उन्होंने इस पर आपत्ति जताई तो Director उनके साथ जबरदस्ती करने लगा और अपने फैसले पर अड़ा रहा। इस दौरान चित्रांगदा को और भी असहज तब महसूस हुआ जब उन्होंने देखा कि Director और उनके को एक्टर ने कुछ बात की और उस सीन को दोबारा करने की जिद पर अड़ गए। उस समय चित्रांगदा केवल पेटीकोट पहने हुए थीं और ऐसे में इस सिचुएशन का सामना करना उनके लिए बहुत ही अजीब और अपमानजनक था। इस घटना से चित्रांगदा बहुत आहत हुईं और उन्होंने उस फिल्म से खुद को अलग कर लिया। उनके लिए यह निर्णय आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने अपने आत्मसम्मान को बनाए रखते हुए यह कदम उठाया। इस लिस्ट में अगला नाम आता है स्वरा भास्कर का। स्वरा भास्कर, जो अपनी बेबाकी और बेधड़क बोलने के लिए जानी जाती है, ने कई बार फिल्म इंडस्ट्री में अपने अनुभवों के बारे में खुलकर बात की है। उन्होंने बिना किसी हिचकिचाहट के अपने साथ हुए यौन उत्पीड़न के अनुभवों को साझा किया है। स्वरा के अनुसार, जब आपके पास फिल्म इंडस्ट्री में कोई गॉडफादर या जान पहचान नहीं होती है, तो संघर्ष के दौरान आपको casting couch जैसी घटिया परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। स्वरा ने बताया कि अपने स्ट्रगल के दिनों में उन्हें ऐसे Director से भी मिलना पड़ा जो फिल्म के सीन डिस्कस करने के बहाने उन्हें होटल में बुलाता था। जब वह Director से मिलने गईं तो उन्होंने देखा कि वह नशे में धुत था और उनके साथ गलत हरकत करने की कोशिश कर रहा था। स्वरा ने साफ-साफ उस Director के साथ किसी भी प्रकार के समझौते से इनकार कर दिया। इसका नतीजा यह हुआ कि उन्हें कई फिल्मों से हाथ धोना पड़ा और कई अवसरों से वंचित रहना पड़ा।
स्वरा मानती हैं कि bollywood में काम करने का सपना देखने वाली लड़कियों के लिए हालात काफी मुश्किल हैं, खासकर उन लोगों के लिए जिनके पास कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं है। उनके मुताबिक इंडस्ट्री में कई ऐसे लोग होते हैं जो रोल देने के बदले शोषण करने की कोशिश करते हैं। लेकिन स्वरा ने हमेशा अपने आत्मसम्मान को बनाए रखा और ऐसी किसी भी स्थिति में झुकने से इनकार कर दिया। इस लिस्ट में अगला नाम आता है जरीन खान का। जरीन खान, जो सलमान खान के साथ फिल्म वीर से अपने करियर की शुरुआत करने वाली एक खूबसूरत अभिनेत्री हैं, ने अपने शुरुआती दिनों में एक बहुत ही कड़वा अनुभव साझा किया है। उन्होंने बताया कि उन्हें अपने अभिनय करियर की शुरुआत में दो बार casting couch का सामना करना पड़ा था। जरीन ने कहा कि यह bollywood की चकाचौंध भरी दुनिया की एक कड़वी सच्चाई है, खासकर उन लोगों के लिए जो किसी फिल्म स्टार या निर्माता निर्देशक के बच्चे नहीं होते हैं। उन्हें अपने करियर की शुरुआत में इस तरह के समझौतों का सामना करना पड़ता है। उनके अनुसार जब उनके साथ यह घटनाएं हुई थीं, तब वह काफी नई थीं और इस उद्योग के अंदरूनी पहलुओं के बारे में उन्हें कुछ भी नहीं पता था। इस अनुभव को याद करते हुए जरीन ने कहा कि वह उस समय को बहुत बुरा मानती हैं, लेकिन उन्होंने इसे अपनी प्रेरणा बना लिया है। वह चाहती हैं कि इस कठिनाई को पार कर वह आगे बढ़ें और bollywood में अपनी एक अलग पहचान बनाएं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल Star Manohar Rathor को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दबाकर हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी पाएं। धन्यवाद।